नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में गाड़ियों की खरीद में ये जिला सबसे आगे। Bihar के स्कूली बच्चों की अंग्रेजी व गणित में आया सुधार। दो महिला सिपाहियों ने दिखाई बहादुरी। Gaya के रोजगार शिविर में पाए HCL में काम करने का सुनहरा मौका। Shubhman gill ने रिकॉर्ड पारी के बाद किया बड़ा खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में गाड़ियों की खरीद में ये जिला सबसे आगे। भारत सरकार के ministry of road transport and highways के द्वारा जारी किए गए आंकड़े से यह पता चलता है कि वाहनों की खरीद बिक्री में Bihar के अन्य जिलों की अपेक्षा कोशी, सीमांचल व पूर्णिया को छोड़ अन्य कोई भी जिला टॉप पाँच में शामिल नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस आंकड़े के अनुसार पिछले पाँच सालों में यानी कि दो हज़ार उन्नीस से कोशी, सीमांचल व पूर्णिया समेत सभी जिले अपने पहले के स्थान पर कायम हैं। वहीं इस लिस्ट में पहले नंबर पर पूर्णिया है, यानी कि पूर्णिया में सबसे ज्यादा वाहन की खरीदारी की जाती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले पांच सालों से पूर्णिया रजिस्ट्रेशन में चौथे नंबर, ट्रांजैक्शन में तीसरे नंबर, रेवेन्यू में तीसरे और परमिट में चौथे स्थान पर बना हुआ है। सरकारी शिक्षकों का वेतन अब जीविका Didi करेंगी तय। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar अपनी समाधान यात्रा के दौरान बक्सर पहुंचे, जहां उन्होंने बक्सर के एमपी हाई स्कूल में जीविका दीदियों को संबोधित करते हुए कहा कि अब Bihar के सरकारी शिक्षकों का वेतन जीविका Didi के द्वारा तय किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अब जीविका Didi अपने अपने इलाके के सरकारी स्कूल में जाकर देखेंगी कि वहां के शिक्षक बच्चों को कितना पढ़ा रहे हैं। उस समय जीविका Didi अपने मोबाइल से एक वीडियो बनाकर बीडीओ को भेजेंगी, जिसके बाद इस वीडियो को बीडीओ के द्वारा डीएम को भेजा जाएगा और इसके बाद ही शिक्षकों का वेतन तय किया जाएगा। दो महिला सिपाहियों ने दिखाई बहादुरी। Bihar के वैशाली जिले में दो महिला सिपाहियों की बहादुरी देखने को मिली। दरअसल वैशाली सदर थाना क्षेत्र स्थित उत्तर Bihar क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक सिंदुआरी शाखा के पास पांच लोग पिस्टल लेकर बाइक से बैंक लूटने के लिए मंसूबे से पहुंचे थे। वहीं बैंक के गेट पर तैनात दो महिला सिपाही जूही और शांति ने उनसे पासबुक की मांग की, जिसके बाद बदमाशों से जूही और शांति की नोकझोंक शुरू हो गई। इसी नोकझोंक के बीच एक बदमाश ने जूही पर पिस्टल तान दी, तो वहीं दोनों महिला सिपाही भी पीछे नहीं हटे और बदमाशों पर तन गए। इस दौरान बदमाशों ने महिला सिपाही से राइफल छीनने की भी कोशिश की, लेकिन तब तक जूही ने अपना राइफल लोड कर लिया था और जैसे ही चलाने वाली थी वे बदमाश मौके से भाग निकले। वहीं अब दोनों महिला सिपाहियों की लोग उनकी बहादुरी के लिए तारीफ भी कर रहे हैं, तो वहीं एसपी ने उन्हें पुरस्कृत करने का भी घोषणा किया है। Gaya के रोजगार शिविर में पाए HCL में काम करने का सुनहरा मौका। Bihar के Gaya में Gaya बोध Gaya रोड में केंदुई स्थित अवर प्रादेशिक नियोजनालय Gaya में बीस जनवरी को पूर्वाह्न दस बजे से एक दिवसीय रोजगार शिविर का आयोजन किया जा रहा है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार इस रोजगार शिविर में HCL training and staffing service private limited द्वारा IT engineer के कुल 100 पदों पर नियुक्ति करने के लिए युवक और युवतियों का चयन किया जाएगा। चयनित हुए अभ्यर्थियों को 15 से अठारह हजार रुपए तक का वेतन भुगतान किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस रोजगार शिविर में वही अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं जो 60% अंकों के साथ इंटरमीडिएट फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स से पास किए होंगे। वहीं इसकी पूरी प्रक्रिया बिल्कुल निःशुल्क है। नागालैंड विधानसभा चुनाव में JDU उतारेगी अपने उम्मीदवार। नागालैंड, मेघालय और त्रिपुरा में विधानसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar की पार्टी JDU ने चुनाव आयोग के निर्णय का स्वागत किया और साथ ही आधिकारिक घोषणा भी की कि JDU अब नागालैंड में भी विधानसभा चुनाव लड़ेगी। इसके लिए जल्द ही स्टेट पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक में चुनाव लड़ने वाली सीटों पर चर्चा किया जाएगा और इस पर मुहर लगने के बाद ही उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा। इसके साथ विभिन्न पहलुओं पर भी निर्णय लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह चुनाव जदयू के लिए इसलिए अहम माना जा रहा है क्योंकि किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा पाने के लिए कम से कम चार राज्यों में पार्टी को विधानसभा चुनाव में छह प्रतिशत वोट मिलना चाहिए या चार राज्यों में पार्टी को क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त होना चाहिए। Bihar में इस साल चार राष्ट्रीय Lok Adalat का होगा आयोजन। Patna high court legal service committee की ओर से नोटिस जारी कर इस बात की जानकारी दी गई है कि इस साल Bihar में फरवरी, मई, सितंबर और दिसंबर महीने में चार राष्ट्रीय Lok Adalat का आयोजन किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राष्ट्रीय Lok Adalat में न केवल छोटे-छोटे आपराधिक मामले पर समझौता कराया जाता है, बल्कि बैंक देनदारी, चेक बाउंस, मोटर वाहन दुर्घटना बीमा, लेबर डिस्प्यूट, बिजली पानी बिल, विवाह संबंधी समेत कई मामलों पर समझौता कराया जाएगा। सरकार का सार्थक सहयोग मिला तो सिनेमा घरों में भोजपुरी फिल्में होंगी रिलीज। बीते दिन बुधवार को पटना के एक होटल में सारे गामा हम भोजपुरी के कार्यक्रम और सारे गामा नाइट्स के लॉन्च के अवसर पर भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव पहुंचे, जहां उन्होंने भोजपुरी गानों के विकास पर चर्चा करते हुए कहा कि भोजपुरी भाषा अश्लील नहीं है, बल्कि कुछ लोग हैं जो इसे गंदा बनाते हैं। अगर Bihar सरकार का सार्थक सहयोग मिलता है तो भोजपुरी फिल्मों को भी सिनेमा घरों में रिलीज किया जा सकेगा। इसके साथ उन्होंने कहा कि अगर मैं भी भोजपुरी गाने में गंदे शब्दों का इस्तेमाल करूं तो लोग उसे ना सुने। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस दौरान लॉन्चिंग कार्यक्रम में भोजपुरी एक्ट्रेस अक्षरा सिंह और सारेगामा के मैनेजिंग डायरेक्टर विक्रम मेहरा भी मौजूद रहे। Bihar के स्कूली बच्चों की अंग्रेजी व गणित में आया सुधार। बीते दिन बुधवार को annual status of education report 2022 जारी की गई, जिसके तहत यह पता चला है कि Bihar के बच्चों की निजी कोचिंग में रुचि बढ़ी है और साथ ही यहां के स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों की अंग्रेजी व गणित में सुधार आया है। जानकारी के लिए बता दें कि रिपोर्ट के अनुसार वर्ष बाईस में वर्ष 2016 की तुलना में कक्षा पाँच के बच्चों में अंग्रेजी पढ़ने की क्षमता में चार दशमलव तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। वहीं कक्षा आठ में अंग्रेजी पढ़ने की क्षमता 2022 में 2014 के समान ही तिरालीस दशमलव आठ प्रतिशत पर स्थित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि स्कूलों में पूर्व प्राथमिक तीन वर्ष तक के नामांकित बच्चे सतहत्तर दशमलव एक प्रतिशत है। वहीं स्कूलों में शिक्षकों की उपस्थिति में भी बढ़ोतरी देखी गई है। बता दें कि 2022 में 2018 की तुलना में अड़सठ दशमलव पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। Bihar के 22 जिलों में नए शिक्षा भवन का होगा निर्माण। राज्य में एकीकृत व्यवस्था के तहत शिक्षा विभाग की गतिविधियों का संचालन किया जा सके, इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से राज्य के प्रत्येक जिले में शिक्षा भवन का निर्माण किया जाएगा। इसके लिए वित्तीय मंजूरी भी दे दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar के सत्रह जिले ऐसे हैं जहां शिक्षा भवन के निर्माण के लिए कुल तिरासी करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। वहीं प्रत्येक जिला में सभी भवनों का डिजाइन एक समान बनाने का आदेश दिया गया है। बता दें कि Bihar के जिलों में शिक्षा भवन बनाने की जिम्मेदारी Bihar राज्य शैक्षणिक आधारभूत संरचना लिमिटेड को दी गई है। भवनों के निर्माण होने से शिक्षा विभाग का प्रत्येक दफ्तर एक ही भवन में होगा और लोगों को अपने काम के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। पटना में धरना पर बैठे भाजपा के दिग्गज नेता। आज पटना में भाजपा बक्सर में किसानों से जुड़े मुद्दों के विरोध में सरकार को घेरने के लिए महाधरना पर बैठे। बता दें कि इस दौरान केंद्र सरकार के राज्य मंत्री व बक्सर के भाजपा सांसद अश्विनी चौबे एक दिन का मौन उपवास पर बैठे हैं। इस धरना में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल के साथ साथ कई दिग्गज नेता शामिल हैं। Bihar बीजेपी के द्वारा इस धरने पर बैठने के कारण को लेकर एक ट्वीट शेयर किया गया है, जिसमें कहा गया है कि Bihar सरकार द्वारा किसानों पर दमनकारी नीतियों, बढ़ते अपराध, चौसा कांड पर सरकार की चुप्पी, खाद यूरिया की कालाबाजारी पर 19 जनवरी को सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक केंद्रीय मंत्री सांसद श्री अश्विनी चौबे जी जेपी गोलंबर पटना में सांकेतिक मौन उपवास रखेंगे। केसीआर के hit show के बाद नीतीश कुमार ने कही ये बात। तेलंगाना सीएम केसीआर के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अपनी खम्मम रैली में न्योता नहीं दिया गया था। वहीं जब इसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सवाल पूछा गया तो उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा विपक्ष के लोग एकजुट हो, क्योंकि यही देश के हित में है। उन्होंने कहा कि इसमें उनकी कोई अपनी व्यक्तिगत ख्वाहिश नहीं है। उनकी पार्टी की रैली में जिन्हें बुलाया गया होगा वे गए होंगे। अगर वो मुझे बुलाते भी तो मैं नहीं जा पाता, क्योंकि मैं अभी अपने समाधान यात्रा में लगा हुआ हूँ। वहीं फरवरी मार्च में विधानमंडल का बजट सत्र होगा, उसके बाद वो एक बार फिर विपक्षी एकता को लेकर बात करेंगे। उस दौरान जो भी उन्हें बुलाएगा वे वहां जाएंगे। गिरिराज सिंह ने सीएम नीतीश को दी इस्तीफा देने की सलाह। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने दिल्ली से पटना आने के दौरान पटना एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने इस दौरान नीतीश कुमार को अपने पद से इस्तीफा देने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि जिसके मंत्री उसकी बात न सुने, वैसे मुख्यमंत्री को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि ऐसे मुख्यमंत्री का क्या फायदा जिसके उप मुख्यमंत्री बोल रहे हों कि इस पर हम क्या बोले, इसलिए ऐसे मुख्यमंत्री को अपने पद से इस्तीफा देना ही सही होगा।
श्रवण कुमार ने सभी को धैर्य रखने को कहा। JDU कोटे के मंत्री श्रवण कुमार के द्वारा सभी को धैर्य रखने के लिए कहा गया है। दरअसल RJD विधायक सुधाकर सिंह को पार्टी की ओर से नोटिस भेजा गया और 15 दिनों में जवाब मांगा गया है। इस पर श्रवण कुमार का कहना है कि JDU का स्टैंड यही है कि जो गलत करने वाला है उन्हें सजा मिले, न्याय के साथ विकास में जो बाधा बन रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो और जब कोई पॉलिटिकल पार्टी नोटिस किसी को भेजती है तो उसके लिए समय निर्धारित है। अगर जवाब देंगे तो ठीक है, अगर नहीं देंगे तो कार्रवाई भी जरूर की जाएगी। इसके लिए आप सभी धैर्य रखें और इंतजार करें, सब कुछ एक प्रक्रिया के तहत संपन्न होता है। Shubhman gill ने रिकॉर्ड पारी के बाद किया बड़ा खुलासा। बीते दिन भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले गए वनडे सीरीज के पहले मैच में Shubhman gill के दोहरा शतक का शानदार पारी खेला गया और इसी के साथ वे दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज बन गए। बता दें कि Shubhman gill ने एक सौ उनचास गेंदों में 19 चौके और 9 छक्के की मदद से 208 रन बनाए। वहीं Shubhman gill ने अपने शतकीय पारी के बाद एक बड़ा खुलासा किया। उन्होंने कहा कि मैं मैदान पर हावी होकर खेलने का बेताब था, लेकिन जब विकेट गिर रहे होते हैं तो आप ऐसा नहीं कर सकते। मैंने सिंगल्स और बाउंड्री जमाकर गेंदबाजों को दबाव में लाने का प्रयास किया। मैंने 200 रन के बारे में सोचा नहीं था, लेकिन छियालीसवीं सैंतालीसवें ओवर के बाद मुझे लगा कि दोहरा शतक जमा सकता हूं। उन्होंने कहा कि मैं इसे शानदार भावना तो नहीं कहूंगा, लेकिन आप जिस तरह गेंद को भेजना चाहते हैं वैसा होता है तो अच्छा लगता है। वहां संतुष्टि की भावना नहीं थी, मुझे अच्छे से पारी का एहसास हुआ। यह उनमें से एक चीज है कि सपने ऐसे ही बनते हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही Gaya में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, कुश कुमार यादव, अनुज कुमार, असरफी मंडल, प्रिंस कुमार पीयूष, अखिलेश यादव, शंकर मुखिया, रंजीत यादव, जितेंद्र ठाकुर, रविशंकर, अंबिका कर्ण, सुनील कुमार, कुमारी संजना, कमलेश शर्मा, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बीते दिन भारत और न्यूजीलैंड के बीच हुए वनडे सीरीज के पहले मैच में किस खिलाड़ी का प्रदर्शन आपको सबसे अच्छा लगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।